नमस्कार दोस्तों, हमारा Satya Dharma यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। ghode ki naal को अपने घर में लगाया जाए तो इससे न केवल सुख शांति का वास होता है बल्कि धन की कमी भी दूर होता है। तो चलिए जानते हैं कि घर पर ghode ki naal कैसे लगा सकते हैं। अक्सर लोग अपने घर में सुख शांति और आर्थिक स्थिति मजबूत होने की कामना करते हैं। आर्थिक संपत्ति के लिए लोग समय समय पर ज्योतिष के द्वारा बताए गए उपाय अपनाते हैं, लेकिन कई बार उसका फल नहीं मिलता है। हर व्यक्ति चाहता है कि उसके घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास न हो, जिसके लिए वे ना जाने कौन-कौन से उपाय भी करते हैं। लेकिन बता दें कि ghode ki naal आपकी इस इच्छा को पूरा कर सकती है। ghode ki naal को अपने घर में लगाया जाए तो इससे न केवल सुख शांति का वास होता है बल्कि ghode ki naal धन की कमी को भी दूर कर सकती है। अब सवाल यह है कि ghode ki naal घर में बेलो लगाएं। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कि आप अपने घर पर ghode ki naal कैसे लगा सकते हैं। आप ghode ki naal को बाजार से खरीद सकते हैं या फिर लोहार से बनवा भी सकते हैं। इसके बाद सबसे पहले ब्रह्मा मुहूर्त में उठकर स्नान आदि करें और ghode ki naal को गंगाजल से धोएं। फिर भगवान सूर्य की किरणों से ghode ki naal को सुखाएं। इससे नाल में सकारात्मक ऊर्जा भर जाएगी। अब इसके बाद ghode ki naal को मंदिर में ले जाकर माता लक्ष्मी के सामने रख दें। इसके बाद माता लक्ष्मी की पूजा करें, साथ ही ghode ki naal की भी पूजा करें। ghode ki naal पर काले रंग का धागा बांधकर आप इसे घर के पूर्व या उत्तर दिशा में लटका दें। आप इसकी अंगूठी बनवाकर भी पहन सकते हैं। से दाहिने हाथ की माध्यम अंगुली में धारण करना अच्छा माना जाता है। अगर ghode ki naal को काले कपड़े में लपेटकर अनाज में रख दिया जाए तो इससे घर में अनाज की कमी कभी नहीं होती है। इसे काले कपड़े में बांधकर तिजोरी में रखें तो घर में धन की कमी भी नहीं होती है। ऐसा कहा जाता है कि अगर घोड़े के पैर से छिटक कर नाल गिर जाए और उसे घर में रखा जाए तो जीवन में खुशियां बनी रहती हैं। बिजनेस करने वालों के लिए ghode ki naal तरक्की करती है।
अगर इसे अपने ऑफिस के गेट में लगाया जाए तो काम अच्छा चलता है। यदि तमाम कोशिशों के बाद भी घर में पैसा न टिक पा रहा हो या लगातार नुकसान हो रहा हो तो इसके पीछे शनि एक कारण हो सकते हैं। कुंडली में शनि अशुभ स्थिति में हो तो जातक आर्थिक तरक्की नहीं कर पाता है। शनि के प्रकोप से बचने के लिए शनि से संबंधित चीजों का दान करने की सलाह दी जाती है। इसके अलावा ghode ki naal को शनि दोष से राहत पाने में बेहद प्रभावी माना गया है। इसलिए शनि दोष से ग्रसित व्यक्ति को ghode ki naal की अंगूठी पहनने के लिए कहा जाता है। वहीं घर दुकान के बाहर ghode ki naal लगाने की सलाह दी जाती है। ऐसा करने से जातक की तरक्की की राह में आ रही रुकावटें दूर होती हैं और शनि के बुरे असर से निजात मिलती है। तिजोरी में रख ले ghode ki naal. पैसों के मामले में यदि समस्याएं आपका पीछा न छोड़ रही हों, लगातार नुकसान हो रहा हो, आय में रुकावट हो रही हो तो ghode ki naal का उपाय आपके लिए बहुत मददगार साबित हो सकता है। इसके लिए आप घर की तिजोरी या पैसे रखने की जगह पर रख लें, इससे आपको कभी पैसे की कमी नहीं होगी। यह उपाय शनि देव की कृपा दिलाएगा और जल्द ही आपकी आय बढ़ने लगेगी, साथ ही नुकसान में कमी आएगी। ये हैं शनि के अशुभ होने के लक्षण। यदि कुंडली में शनि ग्रह अशुभ स्थिति में हो तो व्यक्ति के कामकाज में बहुत दिक्कतें आती हैं। उसकी बार-बार नौकरी छूटती है, योग्यता के बाद भी प्रमोशन नहीं मिल पाता है, आय में बाधा आती है, व्यापार में हानि होती है, व्यक्ति बुरी संगत में पड़ जाता है, वह साफ सफाई से नहीं रहता है, उसके नाखून कपड़े अक्सर गंदे रहते हैं। ऐसे में जातक को शनि ठीक करने के लिए ghode ki naal की अंगूठी पहननी चाहिए। साथ ही ऐसे काम करने चाहिए जो शनि को प्रिय हैं। शनि दोष निवारण के लिए काला रंग और लोहा धातु नानी के प्रतीक है, इसलिए ghode ki naal को शनि दोष निवारण के लिए उपयुक्त माना गया है। बुरी नजर से बदाम पोड़े की नाल के एक स्लाइस को किसी तार या सूत्र में बांधकर या पर के प्रवेश द्वार पर लगाकर बुरी नजर से बचा जा सकता है।
धन संबंधी समस्याओं का समाधान। धन संबंधी समस्याओं के लिए ghode ki naal को धन क्षेत्र में रखा जा सकता है। यह आपके घर संबंधी सभी को दूर करने में मदद कर सकता है। वास्तु दोष दूर करने के लिए वास्तु शास्त्र के अनुसार ghode ki naal को घर के अलग अलग क्षेत्रों में रखा जा सकता है, जो वास्तु दोषों का कारण बनते हैं। बुरी आत्माओं से बचाव। ghode ki naal के दोनों सिरों को पदी नीचे की तरफ करके लग जाए तो इससे बुरी आत्मा, नजर दोष और नकारात्मक ऊर्जा से घर एवं कार्यालय की रक्षा होती है। धन, स्वास्थ्य और समृद्धि के लिए अना टोटकों के अलावा ghode ki naal को धन, स्वास्थ्य और समृद्धि के लिए उपयोग किया जाता है। इसे अपने व्यापार या कार्यालय में रखा जा सकता है ताकि सफलता और समृद्धि आपके पास जा सके। शुभ घड़ी के लिए कुछ लोग ghode ki naal को शुभ घड़ी के लिए उपयोग करते हैं। इसे किसी शुभ मुहूर्त में अपने घर में लगाने से किसी भी प्रकार की मुश्किलों से बचा जा सकता है। नकारात्मक ऊर्जा को नष्ट करने के लिए ghode ki naal को नकारात्मक ऊर्जा को नष्ट करने के लिए उपयोग किया जा सकता है। यह उस ऊर्जा को दूर करने में मदद कर सकता है जो किसी व्यक्ति या उसके घर में दुख का कारण बनती है। घर के लिए सुरक्षा कवच पदी नाल के दोनों सिरे ऊपर की ओर करके लगाए जाएं तो यह घर के लिए सुरक्षा कवच का काम करता है। ghode ki naal का प्रयोग करते समय निम्न बातों का ध्यान रखें। घर में ghode ki naal स्थापित कर देने के बाद इसकी पूजा भी जरूरी है। विभिन्न पर्वों पर उस पर सिंदूर चढ़ाना चाहिए। विशेषकर ग्रहण काल में शनि जयंती पर, होली और दिवाली को सिंदूर अवश्य चढ़ाएं। इससे तांत्रिक क्रियाओं का असर नहीं होता। एक नाल का प्रयोग एक बार ही करना है। यदि किसी नाल को मुख्य दरवाजे पर लगा दिया हो तो उसे फिर दूसरे स्थान पर प्रयोग करने के लिए उखाड़ना नहीं चाहिए। नए स्थान के लिए नई नात आमंत्रित करवाएं।